बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं Samrat Choudhary और सम्राट चौधरी को जदयू ने रावण की भूमिका में दिखाया है। उन्होंने बताया है कि Samrat Choudhary जो है वो रावण है, दस सर है और छह फर्जी नाम है उनके। अब सब कुछ विस्तार से आपको समझाएंगे कि जदयू के जो प्रवक्ता हैं नीरज कुमार, वो आखिरकार Samrat Choudhary को रावण क्यों बता रहे हैं, वो क्यों ऐसा कह रहे हैं कि Samrat Choudhary रावण से भी कम नहीं है। सब कुछ बताएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब देखिए कि Samrat Choudhary को जदयू वाले रावण बता रहे हैं, दस सर है और छह नाम उन्होंने Samrat Choudhary को दिया है। तस्वीर आप देख लीजिए, ये तस्वीर है, ये Samrat Choudhary की तस्वीर और Samrat Choudhary को रावण बताया गया है। दिखाया भी गया है कि किस तरीके से Samrat Choudhary के दस सर हैं और ये सर जो है, और उसके बाद फर्जी उनका नाम, फर्जी राष्ट्रवादी हैं, फर्जी सनातनी हैं, फर्जी पगड़ीधारी हैं, फर्जी नामधारी हैं, फर्जी उम्रधारी हैं, फर्जी डिग्रीधारी हैं। यानी कि इनके उम्र और डिग्री पर तो लगातार सवाल उठ ही रहा है, इनके पगड़ी पर भी सवाल उठ रहा है, इनके सनातन होने पर भी सवाल उठ रहा है, इनके राष्ट्र मतलबवादी होने पर भी सवाल उठ रहा है, नामधारी यानी कि Samrat Choudhary ये जो नाम लेकर चलते हैं उस पर भी सवाल उठ रहा है। और वहीं दूसरी तरफ ये लगातार यहाँ देखिए आप, ब्रह्मनाथ यानी कि ये भ्रम में है, इस भ्रम में कि ये मुख्यमंत्री बनेंगे। और यहाँ पर है कड़कनाथ यानी कड़क स्वभाव के हैं, लेकिन ब्रह्मनाथ जो है ये भ्रम में रहते हैं कि ये मुख्यमंत्री बनेंगे। और कल Nitish Kumar ने गांधी मैदान में रावण का वध किया, उन्होंने एक अहंकारी रावण का वध किया गांधी मैदान में। तो एक तरीके से ये बताया गया कि एक अहंकारी रावण का वध हो चुका है, एक अहंकारी रावण का और रा, मतलब राजनीतिक रूप से वध होना बाकी है। यानी कि एक तरह से कहा जाए कि जो भ्रम पाल कर बैठे हैं Samrat Choudhary कि हम Nitish Kumar को कुर्सी से उतारेंगे, उनको मुख्यमंत्री के पद से हटाएंगे और खुद उस पद पर बैठेंगे, तो उस भ्रम को भी Nitish Kumar तोड़ेंगे। और जिस तरीके से Samrat Choudhary अपने साथ इतने जो नाम लेकर चलते हैं, राष्ट्रवादी हैं, सनातनी हैं, पगड़ीधारी हैं और नामधारी हैं, उम्र इनका अच्छा खासा है, डिग्री इनके पास अच्छी खासी है, तब नीरज कुमार ने उनको दिखाया कि आप फर्जी राष्ट्रवादी हैं, आप फर्जी पगड़ीधारी हैं, आप फर्जी सनातनी हैं, आप फर्जी उम्रधारी हैं। यानी इनके उम्र पर तो लगातार सवाल उठ रहा है। नीरज कुमार लगातार ये बता रहे हैं कि Samrat Choudhary जो है वो असल में रावण है।
ये बिल्कुल कहा नहीं जा सकता कि वो रावण नहीं है, वो असल में रावण है। जहां एक तरफ भाजपा राम की पूजा करती है, भाजपा जय श्री राम का नारा लगाती है, उसी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष को कहा जा रहा है कि वो रावण है, उनके जो भी सर हैं वो सब कुछ देख लीजिए फर्जीवाद का निशान है और पूरा का पूरा ये जो है प्रतिमा तैयार किया गया है। और नीरज कुमार ने अपने सोशल मीडिया के माध्यम से इस बात की जानकारी भी दी कि देख लीजिए फर्जी जो है राष्ट्रवादी और फर्जी सनातनी जो है रावण बन के घूम रहा है। और अब सम्राट चौधरी जो है वो लगातार घिर रहे हैं, लगातार नीरज कुमार उनको घेर रहे हैं और ये एक तरीके से राजनीतिक अगर कहें तो माहौल बनाया जा रहा है। सम्राट चौधरी के कद को छोटा किया जा रहा है और इसके पीछे एक बड़ी वजह यह है कि सम्राट चौधरी Nitish Kumar के सामने खड़े हो गए हैं और Nitish Kumar के सामने खड़े होने वाले नेता का कद छोटा करना पड़ता है, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी उसका कद बढ़ाते रहेगी। और जिस तरीके से Samrat Choudhary का कद बढ़ रहा है, जिस तरीके से सम्राट चौधरी को आगे भारतीय जनता पार्टी धकेल रही है, ऐसा अब लग रहा है कि सम्राट चौधरी आने वाले समय में Nitish Kumar को के लिए बड़ी परेशानी बन जाएंगे। लेकिन अब देखिए नीरज कुमार ने जो है वो सम्राट चौधरी को रावण की भूमिका में दिखाया है और एक तरीके से उनका इशारा ये भी था कि Nitish Kumar जो है वो राम है, आप देख लीजिएगा क्या होगा। मतलब कि Nitish Kumar के हाथ में धनुष है, तीर है और कल Nitish Kumar ने गांधी मैदान में भी एक अहंकारी रावण का भी वध किया है। तो एक तरीके से ये दिखाया गया कि आपके भी अहंकार को खत्म अगर कोई करेगा तो उसका नाम Nitish Kumar ही होगा। अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Janta Junction.